अगर आप अपनी कार के शिर्यो को अपग्रेड करने का सोच रहे हो तो आज के वीडियो में मैं दो-दो कार स्थिर्यो का रिविई करने वाला हूँ और ये दोनों स्थिर्यो 2020 के लोवर बजट सेग्मेंट के बैस्ट स्थिर्यो जाते हैं जैसे capacitive touch के साथ आता है, rear camera view है, bluetooth है, A2DP features है और यहाँ पर जो आप मेरे हाथ में stereo देख रहे होगी है, Android 8.1 के साथ आता है GPS, Google Maps और बहुत सारे ऐसे features आपको इन stereo पर use करने को मिल जाते हैं जो इनकी pricing को बहुत आसानी से justify करते हैं और audio quality के मामले में आपको definitely मजा आएगा जो आगे samples आपको वीडियो में देखने को मिलेंगे So, hey what's up people, मेरा नाम है अभिनमेंड आप देख रहे हैं, true techie So, without wasting any more time, let's get straight into the video तो यहाँ पर start करते हैं अपने iMars 7023B stereo से यहाँ पर यह जो stereo है, without android आता है, लेकिन जो essential feature है, वो सारे मिल जाता है पहले pricing बताता हूँ, क्योंकि उसके बाद आपको ज़ादा interest आएगा क्योंकि इतनी कम pricing में जो features आपको इसमें मिल रहे हैं, वो definitely interesting है तो जो pricing है इसकी around 4000 rupees है, लेकिन अगर आप मेरा coupon code यूज करते हो, जो मैंने description box में आपको दिया है purchasing के time पे, वो वीडियो में आपको last में मैं बता दूँगा कि किस तरीके से use करना है तो जो pricing है वो around 2500 के आसपास आ जाती है, और कभी-कभी आपको 2200 में भी यह मिल जाएगा अब चलते हैं अपने stereo के features की तरफ, यहाँ पे आपको क्या-क्या मिलता है तो सबसे पहली चीज़ आप home screen देख पा रहे होंगे, इस सब features ही इसी में आपको मिलेंगे की reset का button है, लेकिन इसको use नहीं करना कोई फायता नहीं है अब अगर आप उपर देखोगे, तो यहाँ पे आपको mic दिख रहा होगा इसका मतलब यह है, कि इसमें आपको Bluetooth A to DP feature मिलता है यानि कि आप अपनी phone calls यहां से कर सकते हो, attend कर सकते हो, अगर आपकी phone call आ रही है तो मतलब completely आपका जितना भी phone के feature है, वो सारे के सारे आप यहां से use कर सकते हो अब यहाँ पे आप extra features अगर और ध्यान से देखो, तो आपकी जो phone book है वो भी completely यहाँ पे आ जाएगी वो completely आप यहाँ से control कर पाओगे, अब अगर इस car stereo के other features पे जाए तो यहाँ पे aux input तो आपको मिलती ही मिलती है, उसके बाद यहाँ पे wheel का option आप देख रहे होंगे, जिसका मतलब यह है कि अगर आपके steering wheel में buttons हैं, तो आप उससे इस stereo को control करने वाले हो, उसके बाद जो physical button की side आप यहाँ पे देखोगे, तो यहाँ पे on-off plus pause and play या फिर mode का option मिलता है, जिसमें RGB light का effect आपको मिलता है, जो कि काफी attractive लगता है, next previous का है, उसके बाद यहाँ पे आपको volume knob मिलती है तो इसके help से आप volume up and down तो करी सकते हो, other features भी आप use करने वाले हो, फिर यहाँ पे TF card, auxiliary, USB port यह मैं आपको अरड़ी बता चुका हूँ, wheel control वाला feature मुझे काफी अच्छा लगा, क्योंकि इतनी comprising में आपको wheel controlling के features stereo में देखने को नहीं मिलते हैं, अब अगर इसकी audio output की बात क और जो noise है, वो बिल्कुल भी आपको यहाँ नहीं मिलती, अब आपको मैं sample सुनाता हूँ, आपको idea लग जाएगा कि कितनी अच्छी audio quality मिलती है, जो हम car use कर रहे हैं, वो SX4 है, doors के अंदर इसमें speaker है, तो आप खुजा idea लगाओ कि कैसी audio quality है अब यहाँ पे इस studio के audio quality अभी है, आपने जो सुनी बहुत जादा crisp है, जबरदस्त है, इविन जो मेरी car में तीनी speaker इस टाइम लगे हुए है, एक speaker खराब है, लेकिन उसके बाद भी audio quality इतनी जबरदस्त आती है, आपको bass मिल जाती है, beats मिल जाती है, travel एकनम appropriate है, तो अगर other car में आप इसको use करोगे, आपको पता हुआ कि कितने धासु speaker आपकी गाड़ी में लगे हुए है, उसी तरीके की output आपको इसमें मिलने वाली है, अब यहाँ पे जो pricing है, वो around 2500 आपको coupon code के साथ मिलेगी, वैसे ये around 4500 के आसपास पढ़ेगा, description box में buy करने का link दिया है, model है iMart 7023B, उसके नीचे just coupon code मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप purchase कर सकते हो, अब आते हैं अपने दूसरे stereo पर, यानि Android 8.1 वाले पर, तो जो दूसरे stereo था, वो मैंने dashboard में fit कर लिया है, भी हाँ पर आप देख सकते हो, जो इसके looks आ रहे हैं, वो पहले वाले से बहुत जादा ज experiences में दिखाई देता है, मैंने थोड़ा setup कर लिया है, जो इसका model make यह सब चीज डालने के बाद, तो इस तरीके के कुछ animations आपको यहाँ पे दिखाई देता है, और गाड़ी के looks बिलकुल ही change हो जाता है, बात करें, यहाँ पे software supportability की, तो यहाँ पे Android 8.1 Go मिलता है, इसमें स सारी की सारी apps जितनी भी Android 8 को support करती है, वो सभी काम करती है, चाहिए आप Gana, Spotify, कोई भी app यूज करो, बहुत मस्त काम करती है, उपर से यहाँ पे YouTube आप यूज कर सकते हो, लेकिन गाड़ी चलाते हो YouTube मत चलाना, अगर आप कहीं खड़े हो, किसी का वेट कर रहे हो एक गंट स्टीरियो आते हैं, उसमें सिर्फ आपको इतना गैप ची है, टूडिन में डबल हो जाता है, और जो फिटिंग है वो एकदम प्रोपर आती है, maximum, यानि कि ये यूनिवर्सल स्टीरियो है, दोनों के दोनों जो मैंने आपको बताई है, ये यूनिवर्सल है, आप किसी भी गाड़ी में फिट कर सकते हो, जो डिस्प्लेय के रिजोनल्यूशन है, वो है 1024 x 600, तो क्वालिटी आपको HD मिलती है, फुल एजडी यहां पे नहीं मिलता, लेकिन HD क्वालिटी 7 इंचिज पे एकसेप्टेबल है, गाड़ी में गर आप यूज करते हो, इन स्टीरियो पे आप रियर कैमरा व्यू ले सकते हो, जैसे ही आप रिवर्स गियर लगाओगे तो रियर कैमरा व्यू स्टार्ट हो जाएगा, और इसकी किट में भी आपको रियर कैमरा फ्री मिलता है, तो आप किसी भी लोकल इलेक्रिशन या फिर जो स्टीरियो फिट करते हैं उनके पास आपको सुनने को मिल जाएगी उसके बाद जो RAM and ROM है वो 1GB है और 16GB यहाँ पर आपको ROM मिल जाती है तो 16GB में आराउंड 5-6GB के अगर आप गाने भी रखोगे तो 1,000 या 1500 के आसपास गाने आसानी से आजाते हैं यह stereo support करता है iOS and Android mirroring को यानि के आप अपने device की जो screen है वो directly इसी stereo पर mirror कर सकते हैं चाहे आपका iOS यानि के Apple devices हो या फिर Android devices हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता साथ ही साथ इसमें आपको dedicated GPS antenna का slot मिलता है GPS antenna भी इसी के साथ आता है जिसकी help से आप maps तो use करीप आओगे अपनी गाड़ी को भी track कर सकते हो और साथ ही साथ यहाँ पे जो speedometer है वो भी आपकी stereo की screen पर चल जाता है उसके बाद subwoofer की अलग से output है on off का option भी इसी stereo की help से मिल जाता है यानि कि इसी stereo की help से आप subwoofer को on and off कर सकते हो जो आप extra base लगाने वाले हो और यहाँ पे Bluetooth के साथ आपको A to DP feature मिलता है यानि कि आप अपने music playback को directly यहाँ से control कर पाओगे phone calls को कर पाओगे receive कर पाओगे पूरी phone book आपको यहाँ पे मिल जाएगी तो पूरे phone का control आपके Bluetooth के थूरू इसी stereo से हो जाएगा phone को हाथ लगाने की जरूरत नहीं है steering wheel control भी इसी stereo के साथ मिल रहा है मतलब इस stereo में काफी सारे feature आपको ऐसे मिल जाते हैं जो other brand अपने stock stereo में भी नहीं दे पा रहे हैं तो काफी सार लिए मुझे दोनों को फटाफट switch करना पड़ा और जो 10.1 inches वाली screen है उसका review भी आपको एक दो दिन के अंदर देखने को मिल जाएगा i button पे link आ चुका होगा अगर video upload हो चुका है और description box में भी वो link मिल जाएगा तो मेरा recommendation यह है कि अगर आप इस stereo को purchase करना चाते हो तो pricing इ क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत आज गल यह आ रही है कि आपको glass नहीं मिलता screen के ओपर लेकिन इस stereo में glass मिल रहा है आपने देखा होगा कि plastic की film type आती है बहुत हलकी सी capacitive touch है colors काफी अच्छे है आपका पूरा काम निकाल रहा है GPS है एंड यहाँ पे mirror link मिल रहा है तो कोई च आपको इसमें मिल रही है और audio quality एकदम जबरदस्त है आपने sample सुन है नहीं लिया होगा उसके बाद जो display की quality है वो भी आपको HD resolution पर काफी अच्छे मिल जाती है daylight में कोई दिक्कत नी आएगी बहुत जादा harsh light है तब भी आप इतनी अच्छे से screen को देख पारे थे और अगर आप इसको night में या low light में use करोगे तो अलगी नजारे आने वाले हैं और अगर आप pricing की बात करें तो around 8000 के आसपास है लेकिन coupon code दे रहा हूं description box में इसका अलग आपको just take stereo को update करना है आपको bluetooth वाला stereo चीए तो आप पुराने वाले यानि कि जो इससे पहले वाला मैंने review किया है उसका आप देख सकते हो 7023 भी description box में दोनोंका link है अब depend आपको करता है आपका क्या बज़र्ट है और क्या आपको purchase करना है बागी मेरी राए यही है कि अगर आप एक बार stereo लगा रहे हो और आप 5-6000 रुपे के आसपास खर्च कर सकते हो तो definitely आपको इसके साथ ही जाना चाहिए तो यह था overall video regarding two stereos क्योंकि कुछ different try करने कोशिश की है हम रोज mobile पे PC पे यही videos बनाते रहते हैं तो सोचा है कि कुछ जो daily life में हम use करते है उसका भी video बन आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब जो मना करता तो मिलता है नाक्ष्ट वीडियो में thanks for watching